अस्सलाम वालेकुम everyone, welcome to my YouTube channel. आज की रेसिपी में है चिकन वाइट karahi. तो चलें स्टार्ट करते हैं रेसिपी को। इसके लिए जो हमें इंग्रेडिएंट चाहिए वो ये हैं। One K G chicken, one cup yogurt, one cup onion paste, one cup oil, half teaspoon salt, half teaspoon कुटी हुई लाल मिर्ची और वन टीस्पून ज़ीरा powder, one teaspoon black pepper and one teaspoon धनिया पाउडर। ये सारे मसाले इसमें यूज़ होंगे। तीन चार हरी मिर्चें ले लेंगे और उन्हें कट कर लेंगे और साथ में वन टीस्पून नमक और लेंगे और वन टीस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट लेंगे और वन टीस्पून हम धनिया लेंगे गार्निशिंग के लिए और दो तेज़ पत्ते और दो हरी इलायचियाँ, one packet milk pack cream. Let's start our recipe. सबसे पहले मैं ऑयल ऐड कर रही हूँ और उसे गर्म होने दूँगी। अब मैं इसमें ऐड करती हूँ अदरक लहसुन का पेस्ट और तेज़ पत्ते और छोटी इलायचियाँ भी ऐड कर दी साथ और अब मैं इसको अच्छे से मिक्स करूँगी और हल्का ब्राउन होने दूँगी। अब ब्राउन हो गया है तो मैं इसमें ऑनियन का पेस्ट डाल रही हूँ। मैंने इसमें टू ऑनियंस यूज़ किए हैं। अब ऑनियन पेस्ट डालने के बाद मैं अच्छे से इसकी भुनाई करूँगी और ऑनियंस को कुक करूँगी ताकि ये अच्छे से पक जाएँ। अब प्याज पक चुका है तो मैं इसमें चिकन ऐड करूँगी और चिकन ऐड करने के बाद मैं चिकन को अच्छे से मिक्स करूँगी प्याज के साथ और उसको लाइट ब्राउन करूँगी। इसमें पानी ऐड नहीं करेंगे। अब मैं डाल रही हूँ इसमें वन टीस्पून नमक और नमक डालने के बाद फिर से इसकी अच्छे से मिक्सिंग करनी है और चिकन को अच्छे से पका लेना है। अब चिकन को पकाने के लिए मैं इसको ढक के रख रही हूँ टेन मिनट्स के लिए। आफ्टर टेन मिनट्स हम चिकन को चेक करते हैं तो चिकन देखें अब हाफ कुक हो गया है। अब मैं इसको फिर से मिक्स करूँगी और अब इसमें बारी है मसाला ऐड करने की। तो चलें बनाते हैं मसाला। मसाले को बनाने के लिए आपको चाहिए वन कप योगर्ट और उसमें सारे मसाले डाल देने हैं जो कि मैंने आपको स्टार्ट में बताए थे। अब मसाले डालने के बाद इसको अच्छे से मिक्स करेंगे और इसका एक पेस्ट बना लेंगे। अब पेस्ट रेडी हो गया है और ये इस तरीके से बनेगा। अब मैं इसको डालूँगी चिकन के अंदर। तो चिकन में आप डाल दें इस तरीके से और उसके बाद अच्छे से इसको मिक्स कर लें। और अब इसको हमने दम पे नहीं रखना, इसको आप मीडियम आंच पे आपने पकाने के लिए छोड़ देना है। टेन मिनट्स के लिए मैं इसको छोड़ दूँगी पकने के लिए।
आफ्टर टेन मिनट्स चेक करती हूँ मैं चिकन को। तो आप लोग देख सकते हैं ऑयल ऊपर आ गया है, इसका मतलब है चिकन जो है वो अब कुक हो गया है। थोड़ी देर के लिए मिक्सिंग कर रही हूँ और फिर इसमें डाल रही हूँ ग्रीन चिलीज़। और ग्रीन चिलीज़ डालने के बाद फिर से इसकी भुनाई करनी है। अब पानी खुश्क करने के लिए मैं इसको रख दूँगी फिफ्टीन मिनट्स के लिए ढककर। अब फिफ्टीन मिनट्स हो गए हैं तो मैं चेक करती हूँ। तो मैं खोल के देख रही हूँ तो बिल्कुल तैयार हो गई है। अब इसमें बारी है क्रीम ऐड करने की। तो क्रीम ऐड करने से पहले इसका पानी खुश्क कर लेंगे बिल्कुल। और अब हम इसमें क्रीम ऐड करते हैं। तो मैं वन पैकेट यूज़ कर रही हूँ इसमें क्रीम वन के जी के अंदर। और वन कप ही योगर्ट डाला था मैंने। अब क्रीम को अच्छे से मिक्स करना है चिकन के साथ और यही हमारा लास्ट स्टेप है। अब आप लोग देख सकते हैं क्रीम ऐड करने के बाद कलर बिल्कुल चेंज हो गया है और वाइट हो गया है और ये बहुत ही मज़ेदार चिकन वाइट karahi जो है बनने वाली है। अब मैं इसमें गार्निशिंग के लिए धनिया ऐड करती हूँ और फिर से इसकी मिक्सिंग कर रही हूँ और अब बिल्कुल हमारी चिकन वाइट karahi जो है वो तैयार हो गई है। अगर अभी तक आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए और लाइक और कमेंट्स कीजिए। अभी आप लोग देख सकते हैं ऑयल भी ऊपर आ गया है और हमारी चिकन वाइट karahi जो है वो तैयार हो गई है। अब मैं इसको डिश आउट करती हूँ और फिर आप लोग को दिखाती हूँ। So our yummy chicken white karahi is ready. आप लोग देख सकते हैं और आप लोग इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे कमेंट्स में बताइएगा। थैंक यू, अल्लाह हाफिज़।